गुणवान व्यक्तियों के संपर्क में रहकर सामान्य व्यक्ति भी गौरव प्राप्त करता है, जैसे कि फूलों की माला में रहकर धागा भी ईश्वर को प्राप्त होता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Drishticreation में। कैसे हैं आप लोग? आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपके साथ दो मस्त आइडिया लेकर। तो आज जो मैं आइडिया लेकर आई हूँ किचन के लिए दो प्यारे प्यारे फ्री के आइडियाज़ हैं, इनको आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और ये मैंने वेस्ट मटेरियल से ही सब बनाया है, जो हमारे पास बचे हुए फैब्रिक होते हैं, मैंने ये उन, उनका यूज़ करके ही मैंने ये दो चीज़ें बनाई हैं यहाँ पर। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने ये एट बाई एट इंचेस का स्क्वायर पीस लिया है और इसको मैंने फोर फोल्ड में फोल्ड करके रख लिया। और यहाँ पर इस तरीके से हम इसमें कर देंगे, यानी कि राउंड शेप लगाएंगे। आप अगर जो इस तरीके से नहीं बना पा रहे हैं तो आप किसी प्लेट, कटोरी या थाली की हेल्प भी ले सकते हैं। मैंने ऐसे ही बनाया है। अब देखिए ये हमारा सर्कल हो गया। अब इसको हम सबसे पहले सिंगल फोल्ड करेंगे इस तरीके से और इसको हम पूरे में सिलाई लगा देंगे। तो ये हमें सिंगल फोल्ड करते हुए चारों तरफ सिलाई लगा देनी है कुछ इस तरीके से। ये देखिए मैंने सिंगल फोल्ड सिलाई लगा ली। सेम मेथड से हमें फिर से इसे फोल्ड करना है और यहाँ पर डबल सिलाई लगा देनी है। तो ये प्रोसेस भी कंप्लीट करते हैं हम। तो देखिए मैंने इसमें डबल फोल्ड करके सिलाई लगा दी और कुछ इस तरीके से फिनिशिंग के साथ सिलाई इसमें लग गई है। अब देखिए लगभग एक इंच के गैप पे मैंने यहाँ पे पूरे में निशान लगा दिया। इस तरीके से चौक की हेल्प से पूरा राउंड इसके एक इंच का गैप देते हुए हमने यहाँ पर पूरे राउंड में निशान लगा देना है। इस तरीके से आप देख सकते हैं। ये देखिए मैंने पूरे में लगा दिया। अब यहाँ पर मैंने ये इलास्टिक ली है और इसको आप चाहें तो इस तरीके से पहले ज्वाइन कर लीजिए, फिर इसमें अटैच कीजिए। मैंने यहाँ पर इसको इस तरीके से रखते हुए और खींचते हुए इसमें पूरे में अटैच कर देना है। तो देखिए ये इस तरीके से हमारा एक प्यारा सा कवर बन गया है। तो इसको मैं आपको बाउल पे लगा के दिखाती हूँ कि कितना प्यारा इसका लुक आया है। और जो हमारे पास कई बार, अ, कुछ छोटी-छोटी चीज़ें बच जाती हैं जो हमें फ्रिज में रखनी होती हैं, ऐसे ही किचन में रखनी होती है, ढको तो खुल जाती हैं। और ये इस तरीके से देखिए कितना सिक्योर है और कितना प्यारा सा हमारा ये बाउल का कवर बन के तैयार हुआ है। अब बढ़ते हैं अपने दूसरे आइडिया की तरफ। तो यहाँ पर भी मैंने ये बचे हुए पीसेस लिए हैं, ये थोड़े थिक फैब्रिक हैं, तो इनको मैंने इस तरीके से लिया और इसका हम बराबर पीस कट कर लेंगे। ये मैंने आपको जो पिछले वीडियोस में आपने इस बेडशीट का यूज़ तो देखा ही होगा, उसमें से बचा हुआ ये छोटा सा पीस था और उसके बाद ये एक, अ, मोटा सा फैब्रिक और बचा था जिसको मैंने इस तरीके से यूज़ किया है। अब देखिए यहाँ पर इसको मैंने ये चार परतों में रखा हुआ है और एक हैंड को रखते हुए इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे।
अगर जो यहाँ पे कुछ ऊंचा नीचा होता है तो उसको हम थोड़ा बाद में सही करेंगे और इसको ध्यान रखिएगा कटिंग करते समय जो हम निशान लगाया उससे कम से कम ये आधा इंच एक्स्ट्रा होना चाहिए। आप एक इंच भी बढ़ा सकते हैं लेकिन उससे कम नहीं कर सकते हैं। मैंने आधा इंच बताया तो आप एक इंच बढ़ा सकते हैं लेकिन कम नहीं कीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर इसको इस तरीके से कट कर लेते हैं। तो ये हमारे पास चार पीस निकल के आएंगे। इस तरीके से पूरा इसको फिनिशिंग के साथ कटिंग कट कर लेंगे। इस तरीके से इसको देखिए पूरा हमने कट कर लिया। बड़े आराम से कट करना है इसको। ये देखिए हमारा पूरा कट हो गया इस तरीके से। अब हमें इसको क्या करना है, इसके बीच में हमें अगर जो फॉर्म के पीस हमारे पास बच जाते हैं वो लगाएंगे हम इसमें और इसको चारों तरफ से स्टिच करके इसे हम क्विल्ट कर लेंगे। इस तरीके से देखिए मैंने इसमें फॉर्म पीस लगा के क्विल्ट कर लिया। अब इसमें जो एक्स्ट्रा फॉर्म निकल रही है उसे भी हमें कट कर देना है। अगर जो आप इस तरीके से नहीं कर सकते, आपके पास थोड़ी सी एक्स्ट्रा फॉर्म हो ज़्यादा हो तो आप पहले क्विल्ट कर लीजिए, बाद में ये कटिंग का प्रोसेस करिएगा। जो मैंने पहले किया है तो और भी आसान रहेगा। मेरे पास छोटे छोटे टुकड़े थे तो मैंने पहले ही इसको इस तरीके से बनाने की कोशिश की है। अब इसको ये जो भी एक्स्ट्रा है इसमें इसको निकाल देंगे, इस तरीके से निकालते जाएंगे और ये बहुत ही आसान प्रोसेस है। ये देखिए मैंने पूरा इसको निकाल दिया। अब हम इसको इस तरीके से रखेंगे और इसके चारों तरफ सिलाई लगा देंगे। पर मैंने इसको जो रखा है, जो प्लेन fabric है वो मैंने अंदर की तरफ रखा है और प्रिंटेड मैंने बाहर की तरफ रखा है। अब इसको चारों तरफ से सिल लेते हैं। तो देखिए मैंने सिल के इसे तैयार कर लिया। अब ये नीचे का जो है ये थोड़ा छोटा हो रहा है तो इसे हम कट कर देंगे इस तरीके से। अब देखिए अब ये हाथ आसानी से इसमें जा सकता है। तो ये देखिए इस तरीके से कुछ इतना बड़ा ये बना है। अब हमें इसमें क्या करना है, आप चाहें तो इसको टर्न कर लीजिए, पर हमने इसको टर्न नहीं किया है। अभी हम आपको टर्न करके दिखा भी देते हैं। इस तरीके से इसे हमें टर्न कर लेना है, पूरा हम इसको निकाल लेंगे, सीधा कर लेंगे। लुक वो भी अच्छा आएगा। ये देखिए अंगूठा भी अच्छी तरीके से निकाल देना है। यहाँ पर इसको पूरा सीधा करेंगे इस तरीके से। देखिए इस तरीके से मैंने इसको सीधा कर लिया। पर हमें इसको क्या करना है, मैंने इसको उल्टी तरफ से ही इसमें पाइपिंग लगाई है और ये हमारा एक प्यारा सा ग्लव्स बन के तैयार हो गया है, जो कि अगर जो आप माइक्रोवेव में काम करते हैं तो उस, उसमें भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और अगर जो आप जैसे किचन में कोई काम कर रहे हैं, अचानक से आपको किसी गर्म बर्तन को पकड़ना है तो भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के हमारे ये दो आइडिया थे जो कि दोनों ही किचन से रिलेटेड थे। तो इसमें से कौन सा आइडिया आपको ज़्यादा पसंद आया मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
और वीडियो अगर जो आपको ज़रा सी भी यूज़फुल लगी है, थोड़ी सी भी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह की एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.